नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने all India Anganwadi news channel में। कहना चाहूंगा, अगर आप SACCHI KHABRE आंगनबाड़ी बहनों से संबंधित पाना चाहते हैं तो all India Anganwadi news channel जैसा कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, और ये रहा आपका sudhanshu patel चैनल। दोनों चैनलों को जाकर के आप सब्सक्राइब कर लीजिए। दोनों जगह एक से एक बढ़कर के खबरें आप लोगों को दी जाती हैं, जागरूकता के लिए हो या फिर आप लोगों की SACCHI KHABRE हो। कहना चाहूंगा, चलिए शुरू करते हैं आज की वो खबर जो आंगनबाड़ी बहनों से जुड़ी हुई है, जिसमें शिक्षा मित्रों को भी तैनात करने की यहां पे बातें की जा रही हैं। दरअसल आप लोगों को हम बताना चाहेंगे कि ये जो पोस्ट और जो ये खबर आप देख रहे हैं, ये जो मीडिया में चल रही है बातें, इस चीज को लेकर के आंगनबाड़ी बहनों आने वाले समय में हो सकता है कि आप लोगों के केंद्रों पर बहुत ही बड़ा एक बदलाव भी देखने को मिल जाए। जिस, जिस बात को हम कहना चाहते हैं वो आपका प्ले ग्रुप ही नहीं है, क्योंकि प्ले ग्रुप के बारे में हमने आप लोगों को बहुत पहले ही बता दिया है। लेकिन अब जो ये नई एक बात निकल के आ रही है कि शिक्षा मित्रों को भी वहां पर तैनात किया जाएगा आपके केंद्रों पर, तो ये एक जो खबर है वो कहीं ना कहीं हमारी आंगनबाड़ी बहनों आप लोगों के लिए एक मुसीबत भी बन सकती है, क्योंकि यहां पर आप जानते हैं शिक्षा मित्रों का हाल। अब यहां पर सरकार उनको कहां लगाना चाहेगी, अब यहां पर आंगनबाड़ी केंद्रों में अगर उनको लगाया जाएगा तो फिर आंगनबाड़ी बहनें उनकी जो जिम्मेदारी होगी वो क्या संभालेंगी। तो यहां पर एक बड़ा सवाल है। और अगर से अगर शिक्षा मित्र अलग से आ गए तो फिर यहां पर आने वाली जो भर्तियों की राह बहनें देख रही हैं, फिर उनकी भर्तियां कहां जाएंगी। तो ये सारे के सारे सवाल आप लोगों को शायद इस पोस्ट के जरिए मिल भी सके। तो चलिए हम शुरू करते हैं, क्या है यहां पर सब कुछ। हापुड़ में दरअसल ये एक खबर निकली थी कि आंगनबाड़ी केंद्रों में बच्चों की जो शिक्षा है उसके जो है मद्देनजर जो है सरकार ने जो शिक्षा में सुधार करने और बच्चों की योग्यता को बढ़ाने के लिए नई शिक्षा नीति के बदलाव करके शिक्षा मित्रों को आंगनबाड़ी केंद्रों की शिक्षा की जिम्मेदारी देने का निर्णय लिया है। यानी कि जो नई शिक्षा नीति आप देख रहे हैं 2019 की, जिसमें प्ले ग्रुप का जो है एक तरह से जिक्र किया गया था कि आंगनबाड़ी केंद्रों को प्ले ग्रुप में तब्दील कर दिया जाएगा, लेकिन यहां पर इसमें अब बताया जा रहा है कि शिक्षा मित्रों को भी लगा दिया जाएगा। तो ये जो बात है वो कहीं ना कहीं हमारे आंगनबाड़ी बहनों आप लोगों के लिए एक मुसीबत साबित हो सकती है। कहना चाहूंगा, बताया जा रहा है जिसमें शिक्षा मित्रों को प्ले ग्रुप के बच्चों की शिक्षा की जिम्मेदारी सौंपी जाएगी। तो अगर प्ले ग्रुप में शिक्षा की जिम्मेदारी शिक्षा मित्रों को दे दी जाएगी तो आंगनबाड़ी बहनें क्या करेंगी। तो यहां पर कहीं ना कहीं एक सवाल आगे देखने को मिल सकता है, क्योंकि जैसा कि आप देखते हैं स्मार्टफोन भी हमारी बहनों को चलाना नहीं आता, बहुत सी तो समस्याएं आती रहती हैं। तो कहीं ना कहीं सरकार के मन में हो सकता है कुछ ना कुछ जो है ऐसी नीति चल रही हो जो हमारी आंगनबाड़ी बहनों के खिलाफ में हो। तो कहना चाहूंगा, यहां पे देख सकते हैं जिसे नए शिक्षा जो यानी कि नए शैक्षिक सत्र से बताया जा रहा है कि इसकी शुरुआत करने का कार्य किया जा रहा है और नई शिक्षा नीति में बदलाव के बाद शिक्षा मित्रों और आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं को शिक्षा की जिम्मेदारी देने का निर्णय लिया गया है। यहां पर स्टार्टिंग में सबसे पहले लिखा गया है, आप देख सकते हैं कि शिक्षा मित्रों को जिम्मेदारी जो है प्ले ग्रुप की सौंप दी जाएगी, जैसा कि आप देख सकते हैं। वहीं पर अब बाद में यहां पर यह भी कह रहे हैं कि आंगनबाड़ी बहनों को भी और शिक्षा मित्रों को जिम्मेदारी शिक्षा की सौंपी जाएगी। तो कहीं ना कहीं ये चीजें अभी मिक्स करके चल रही हैं, हो सकता है गुमराह ही सरकारें कर रही हो, पूरा मुंह अपना खोल नहीं रही हैं और आने वाले समय में एक झटका सा लग जाए। तो कहीं ना कहीं तैयार रहिए, अपने को मजबूत करिए और हर एक भाई बहन वीडियो को भी शेयर करके जागरूक रहे। मैं ये नहीं कहता कि कल को हमारी बहनें हटा दी जाएंगी, ऐसा संभव नहीं है, लेकिन सरकार ऐसी है कि इनके सामने कुछ भी नामुमकिन भी नहीं है। आप देख रहे हैं लाखों की संख्या में प्रेरक थे, उनको साइड में लगा दिया गया। दूसरी बात, ये पच्चीस गार्ड, पच्चीस हजार होम गार्ड बेचारे थे, उनको भी साइड में लगा दिया। तो यहां पर साइड में तो नहीं लगा सकते, नौकरी से तो नहीं निकाला जा सकता, लेकिन कहीं ना कहीं काम जो है वो बदले जा सकते हैं और कामों की जो जिम्मेदारियां रहेंगी उनमें शायद फेरबदल हो और उसी हिसाब से आप लोगों को पता नहीं क्या काम सदा दिया जाए। यहां पर आप देख रहे हैं अभी हमारी बहनें जो कर रही हैं वो शिक्षा का उनका काम है, तो यहां पर जो हक बनता है वो सिर्फ और सिर्फ आंगनबाड़ी बहनों का ही बनता है। प्ले ग्रुप में अगर बच्चे बदले जाएंगे, आंगनबाड़ी केंद्रों को अगर प्ले ग्रुप में बदला जाए तो वहां पर जो शैक्षिक कार्य है वो आंगनबाड़ी से ही लिया जाए। ये एक जो है उनका यूं कह सकते हैं कि जो है एक हक है। यहां पर हक की अगर बात की जाए, लेकिन यहां पर अगर शिक्षा मित्रों की तैनाती हो जाएगी तो फिर आंगनबाड़ी बहनें कहां जाएंगी। तो ऐसे में आप पूरी पोस्ट को देख लीजिए, लिखा है कि यहां पर जो है जिसमें बच्चों की शिक्षा पर जो है यहां पर परख पर बताया जा रहा शिक्षा को बढ़ावा देने के लिए शिक्षा मित्रों को आंगनबाड़ी केंद्रों की शिक्षा की जिम्मेदारी दी जाएगी और जिसमें शिक्षा मित्रों की योग्यता और उनके अनुभव के आधार पर आंगनबाड़ी केंद्रों में बच्चों की शिक्षा का जिम्मा दिया जाएगा। यानी कि आंगनबाड़ी बहनों, यहां पर साफ तौर पर सरकार कह रही है, जैसा कि मैं आप लोगों को फिर से दिखा रहा हूं कि शिक्षा मित्रों को और आंगनबाड़ी केंद्रों की शिक्षा की जिम्मेदारी दी जाएगी, जिसमें शिक्षा मित्रों की योग्यता और उनके अनुभव के आधार पर आंगनबाड़ी केंद्रों में बच्चों की शिक्षा की जिम्मेदारी दी जाएगी। जिला कार्यक्रम अधिकारी ज्ञान प्रकाश तिवारी ने बताया है कि आंगनबाड़ी केंद्रों में बच्चों की शिक्षा के लिए आंगनबाड़ी कार्यकर्ता और सहायिका के साथ में शिक्षा मित्रों को भी तैनात करने की तैयारी की जा रही है। तो कहीं ना कहीं ये चीजें सरकार के अंडर में चल रही हैं कि आने वाले समय में प्ले ग्रुप जो आपके बनेंगे, आंगनबाड़ी केंद्रों को जो बदला जाएगा, उनमें पढ़ाने के लिए सरकार बाहर से भर रही है, जैसा कि शिक्षा मित्रों को भर रही है। यहां पर सबसे बड़ा रीजन मैं आपको देना चाहता हूं कि क्योंकि शिक्षा मित्रों को सरकारी टीचर वो बनाना नहीं चाहते, अगर बना देंगे तो पैंतालीस हजार के समथिंग उनको पैसा देना पड़ेगा। यहां पर आंगनबाड़ी को जो सैलरी मिल रही है तीन चार पांच हजार, उसी में शायद शिक्षा मित्रों को भी लटका दिया जाए। तो ये शायद आप लोगों को जो मैं बता रहा हूं ये एक बदलाव आगे देखने को मिल सकता है। लेकिन यहां पर आंगनबाड़ी बहन जो बहुत सी हैं उनका हक कहां जाएगा, ऐसे में सवाल उठता है भर्तियों को लेकर के, प्रमोशन को लेकर के। तो यहां पर आप देख सकते हैं बताया जा रहा है कि जिसमें सरकार ने नई शिक्षा नीति में बदलाव करने के बाद शिक्षा मित्रों को आंगनबाड़ी केंद्रों में शिक्षा की जिम्मेदारी देने का निर्णय लिया है, जिसमें शिक्षा मित्रों की योग्यता और अनुभव के आधार पर शिक्षा मित्रों को आंगनबाड़ी केंद्र के लिए चयन किया जाएगा और जिसे नए शैक्षिक सत्र से लागू करने पर विभाग द्वारा काम किया जा रहा है, जिसमें जिसके लिए जो है बाल विकास एवं पुष्टाहार विभाग जो आपका है और महिला बाल महिला कल्याण विभाग, तो तैयारियों में वो भी जुट गया है। तो आप देख सकते हैं कहीं ना कहीं आने वाले समय में बहुत जल्द अगले सत्र से ही इसकी तैयारी हो रही है। तो बहुत जल्द आप लोगों को हो सकता है पंद्रह दिन, एक महीना, डेढ़ महीना के बाद में एक इसके संबंध में एक बड़ी जानकारी आप लोगों को शायद मिल जाए। कहना चाहूंगा नीचे आप देख सकते हैं प्ले प्री जो प्राइमरी शिक्षा है उस पर बाल विकास एवं महिला कल्याण विभाग करेगा। और संचालित जो जिला कार्यक्रम अधिकारी ज्ञान प्रकाश तिवारी ने बताया है कि नई शिक्षा नीति में शिक्षा को पांच भागों में बांटा गया है, जिसमें प्ले प्री प्राइमरी और यहां पर पूर्व माध्यमिक और माध्यमिक एवं उच्च शिक्षा शामिल की जाएगी। और प्ले प्री प्राइमरी की शिक्षा प्ले से कक्षा दो तक होगी और इसमें जो है शिक्षा मित्रों और आंगनबाड़ी बच्चों की जो है को जो है शिक्षित वगैरह आंगनबाड़ी बहनें और शिक्षा मित्र वगैरह ये लोग मिलकर के शिक्षित करेंगी। तो कहीं ना कहीं ये चीजें पक्की हो रही हैं कि आने वाले समय में शिक्षा मित्र भी आंगनबाड़ी में जो है जो ये प्ले ग्रुप बनेंगे उसमें लगा दिए जाएंगे। तो यहां पर आप लोग क्या करेंगे, अपनी अपनी राय जरूर देना। नीचे आप देख सकते हैं कि उनके प्रमाण पत्र के आधार पर अगली कक्षा में प्रवेश मिलेगा। बच्चों को कुपोषण से मुक्त रखने के साथ साथ शिक्षा की ओर बढ़ावा और गुणवत्ता परक शिक्षा की ओर यह सरकार का कदम है। और एक एक बच्चे को जो है प्ले प्री प्राइमरी के माध्यम से आंगनबाड़ी और शिक्षा मित्रों द्वारा शिक्षित करने के साथ जो है डाटा वगैरह तैयार किया जा रहा है। तो कहीं ना कहीं आप देख चुके हैं यहां पर जो एक खबर आ रही है, एक बड़ी खबर जो कि शिक्षा मित्रों को प्ले ग्रुप की जिम्मेदारी सौंपने के लिए यहां पर कहा जा रहा है। और यहां पर योजना देख सकते हैं कि गुणवत्ता परक शिक्षा को बढ़ावा देने के लिए उठाया गया ये कदम और नई शैक्षिक सत्र से होगी ये शुरुआत। तो अगला जो शैक्षिक सत्र अभी स्टार्ट होने वाला है कुछ महीने बाद, तो कहना चाहूंगा यहां पर आप लोगों के लिए एक बड़ा बदलाव और हो सकता है एक बड़ा झटका भी महिला बाल विकास विभाग में काम कर रही है आप सभी बहनों को भी लग जाए, क्योंकि यहां पर प्ले ग्रुप की जो जिम्मेदारी है वो पहले जो हक बनता है वो आंगनबाड़ी का ही बनता है, क्योंकि आंगनबाड़ी केंद्रों को ही तो प्ले ग्रुप में सरकार बदलने जा रही है। सिर्फ नाम बदल जाएगा, थोड़ा बहुत काम बदल जाएगा, लेकिन यहां पर अन्य तरह से जो है शिक्षा मित्रों को यहां पर शामिल कर लिया जाएगा। तो ये उचित है या नहीं, इस पर आप सभी भाई बहन अपनी टिप्पणियां अवश्य देना। वहीं पर कहना चाहूंगा अगली खबर में आपका स्वागत है। जैसा कि आप देख सकते हैं इस तरह की जो पोस्टें हैं वो कहीं एक जगह नहीं, काफी सारी पोस्टें यहां पर देखने को मिल मिल रही हैं। जैसा कि आप स्क्रीन पर देख रहे हो कि ये खबर न्यूज़पेपर में निकल के हापुड़ से आई है। दूसरी खबर आप ये देख सकते हो हापुड़ में ही निकली है, तो ये जानकारी हापुड़ से निकल कर आ रही है। कहना चाहूंगा आप लोगों को मिड डे मील पर भी सवाल उठ रहे हैं। मिड डे मील में पकाया चूहा, नौ बच्चे दरअसल बीमार हो चुके हैं। ये देख सकते हैं आप मिड डे मील की हालत जिसमें एक चूहा पड़ा है। कहना चाहूंगा मुजफ्फरनगर से यह खबर निकल के आई थी। नई मंडी के पचैड़ा गांव है, वहां पर स्थित जनता इंटर कॉलेज में जूनियर जो आपका सेक्शन है उसमें बच्चों के लिए परोसे गए मिड डे मील में मरा हुआ चूहा मिला है, जिससे शिक्षक और आठ बच्चों की हालत बिगड़ गई है। यहां पर शिक्षक भी खाया था शिक्षक ने और उनकी भी हालत खराब है। कहना चाहूंगा इतनी बड़ी घोर लापरवाही जो आप देख रहे हैं इधर उधर हो रही है, जिस पर मैं यही कहना चाहूंगा कि जो अभी आंगनबाड़ी केंद्रों पर जो बच्चे थे उनका भी जो भोजन था वो भी ग्राम प्रधानों के माध्यम से उठा करके जो आपके प्राथमिक विद्यालय के जो इंचार्ज होंगे उनके ऊपर सौंप दिया गया है, लेकिन रिपोर्टिंग जो है वो आंगनबाड़ी बहनों को ही देनी है। तो यहां पर अगर गुणवत्ता का सवाल उठाया जाए तो सरकार ये चाहती है कि आंगनबाड़ी बहनें खुद से दुश्मनी लें। ऐसे में एक तो ग्राम प्रधान से, ऊपर से जो है प्राथमिक विद्यालय के इंचार्ज से, अगर वो खाना घटिया क्वालिटी का दे रहे हैं या फिर खाना बनाते ही नहीं है तो ऐसे में वो रिपोर्टिंग आंगनबाड़ी क्या दें। यहां पर सवाल बहुत सारे उठते हैं जिसके संबंध में हम चाहते हैं कि ये जो यूनियन वाले हैं जो खुद को यूनियन कहते हैं और ऊपर से आंगनबाड़ी बहनों की भलाई के लिए जाने जाते हैं, तो कहना चाहूंगा आप लोगों से कुछ करिए, क्या आप जिंदगी भर हाथ पर हाथ रख करके बैठे रहेंगे, सिर्फ लेटर निकालेंगे, कलेक्टर को सौंप देंगे और निदेशालय में जाकर के जमा कर देंगे? इन सबसे कुछ फर्क नहीं पड़ता। आप जानते हैं झारखंड में दो महीने यानी कि पूरे साठ दिन तक बहनों ने धरना किया, लाठियां भी खाई, उसके बावजूद भी सरकार ने मांगे तक नहीं मानी, आप वार्ता तक उनकी विफल रही। तो आप क्या सोचते हैं कि ये एक दो लेटर पकड़ा देने से यहां पर कुछ आप लोगों की समस्याएं सुन ली जाएंगी? ऐसा आप कितने साल से देख रहे हैं, ऑल इंडिया कितने साल से दिखा रहा है बराबर। यहां पर आप देखते हैं हर एक खबर को सच्चाई से दिखाया जाता है, जोरदार तरीके से भी दिखाया जाता है। तो कहना चाहूंगा यहां पर जो भी खबरें होती हैं उनको सच दिखाया जाता है। जितने भी हमारे जूनियर ने लेटर वेटर इधर उधर देते रहते हैं उनसे फर्क क्या पड़ता है? आज तक कुछ भी फर्क पड़ा हो या मानदेय बढ़ने में, या फिर एक डेढ़ साल पहले जो मानदेय बढ़ा जिसके लिए बहनों ने मेहनत की और उसके बाद में भी हमारे तमाम यूनियन बस बैठे हैं, लेटर निकालते हैं, अभी नहीं दो महीने बाद धरना होगा, तीन महीने बाद होगा, ये सब कब तक चलेगा? यहां पर आप देख सकते हैं डेढ़ साल होने को आ रहा है और यहां पर पैसा जो बढ़ा हुआ था वो तक आप नहीं दिलवा सकते और फिर कहते हैं कि हम आंगनबाड़ी बहनों के लिए बहुत अथक प्रयास कर रहे हैं, हमारे प्रयासों से, हमारे यूनियन की कृपा से इतना सब हो गया। ये क्या हो गया? डेढ़ साल से आप जो पंद्रह सौ जो बढ़ा है उसका आदेश लागू हो चुका है, उसके बाद भी आप उनके खाते में नहीं पहुंचवा पा रहे हैं। तो यहां पर एक बहुत ही बड़ा जो धब्बा है वो हमारे यूनियनों पर के मुंह पर भी लगता है। शायद यही कारण है कि बहुत सी आंगनबाड़ी बहनें सीधा सीधा हमसे जो है बात करके कह देती हैं, कमेंट करके सीधा व्हाट्सएप पर कह देती हैं कि यूनियन सिर्फ अपने लिए बने, आंगनबाड़ी के लिए नहीं बने, इसलिए ना मैं किसी धरने में जाती हूं ना मैं किसी धरने में जाऊंगी, क्योंकि वहां पर सिर्फ चंदा वसूली होती है, टिकट काटे जाते हैं, रसीदें दे दो, बस हो गया काम। अभी जो आप देख रहे हैं सीटू का, जो आप देख रहे हैं यूनियन जो अभी जनवरी में सात आठ जनवरी को लेकर के एक लेटर निकाला था जिसे हमने sudhanshu patel चैनल पर डाला था, कहना चाहूंगा उस पर विरोध साफ तौर पर हमने कर दिया, क्योंकि बहनों की मांगों को उन्होंने अन्य मांगों में रखा और प्राथमिक जो उनकी मुख्य मांगे हैं उनमें उन्होंने अपनी सारी समस्याओं को रख लिया। जितने भी मजदूर यूनियन है, तरह तरह के, पता नहीं कम से कम पंद्रह बीस यूनियन होंगे, वो सब मिलकर के आगे बढ़ रहे हैं, उसमें सिर्फ आंगनबाड़ी को भीड़ के लिए शामिल कर रहे हैं। और ये राष्ट्रीय स्तर के यूनियन है जितने भी हमने उसमें दिखाए हैं, सीटू जैसे बड़े बड़े यूनियन। कहना चाहूंगा हर एक राज्य में अमूमन दिल्ली से लेकर यानी कि कन्याकुमारी से लेकर के नीचे तक मैं कहना चाहूंगा हर एक जगह हर एक राज्य में उनके यूनियन चलते हैं, लेकिन फिर भी आंगनबाड़ी बहनों की समस्याओं को वो अन्य मांगों में रखे हैं, उनको प्राथमिकता तक नहीं दे रहे। तो साफ तौर पर यही झलक आता कि ऐसे यूनियन सिर्फ गुमराह कर रहे हैं, यहां पर भीड़ बढ़ाते हैं और कुछ नहीं हो सकता। तो यहां पर जो आप सच्चाई देख रहे हैं, मैं कहना चाहूंगा इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करें। ये जो खबर आप देख रहे हैं, खास करके शिक्षा मित्रों को इसमें शामिल करने की जो बातें की जा रही हैं, तो यहां पर ये मैं ये नहीं कहता कि इनको ना लाया जाए या फिर इनका हक नहीं है। यहां पर अगर एक देखा जाए तो प्राथमिक हक जो बनता है वो आंगनबाड़ी का बनता है। दूसरी बात, गलती किसकी है, साफ तौर पर कह दूं ये सरकार की है। सरकार जो है आप देखते हो कि भर्तियां प्राथमिक विद्यालयों में करनी चाहिए, तमाम लाखों में जो है पद वो खाली पड़े हैं, ऐसे ऐसे हमने केंद्र देखे हैं जहां पर एक भी अध्यापक नहीं नियुक्त है। तो कहना चाहूंगा ऐसे में सरकार को भर्तियां और विज्ञापन निकाल करके उनको भरना चाहिए, लेकिन सरकार भर्ती इसलिए नहीं है कि वहां पर अगर भरेंगे तो पैसा देना पड़ेगा और सरकार ऐसे कामों में पैसा खर्च नहीं करना चाहती। इसी तरह से आप देखते हो आउटसोर्सिंग पर भर्तियां ज्यादा होती हैं, जैसे कि संविदा कर्मियों पर, उनको कम पैसों में लटका दिया जाता है और इसी तरह आगे चल रहा है। जबकि सरकारी जो योजनाएं हैं, जो सरकारी पद हैं, उनको ना भरने की बजाय सरकार ये सब काम कर रही है। तो ये नीतियां जब से भाजपा सरकार आई है, आप देख रहे हैं, मैं अगर एक उदाहरण दे दूं, आप बिहार उठा लीजिए, बिहार में जाइए, वहां पर चेक कर लीजिए जाकर के सरकारी अध्यापक में सरकारी जो टीचर के पद कितने हैं और वहां पर संविदा पद कितने हैं, आपको अंदाजा लग जाएगा कि सरकार जो किन नीतियों पर आगे बढ़ रही है। तो उम्मीद करता हूं वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगले वीडियो का आप इंतजार करेंगे। वहीं पर sudhanshu patel और ALL INDIA ANGANWADI NEWS channel, दोनों चैनलों को जाकर के आप सब्सक्राइब कर लीजिए। दोनों जगह आप लोगों के काम की खबरें हम डालते रहते हैं। धन्यवाद दोस्तों।